प्रशन 3, यदि बहुपद x3-3x2 plus x plus 1 के 0, a-b, a, और a-b हों, तो a और b ग्याद कीजे. या चुकि a-b, a, और a-b, बहुपद x3-3x2 plus x plus 1 के 0 है, इसलिए 0 कों का योग a-b, प्लस a, प्लस a, प्लस a, प्लस b, बराबर minus 3, बटा 1 के बराबर होगा. क्योंकि हम जानते हैं, यदि एक 3 गातिय बहुपद है, a x3 plus b x2 plus c x plus d, तो शुन्यकों का योग alpha plus beta plus gamma minus b upon a के बराबर होता है. तो जबकि alpha, beta, gamma बहुपद के शुन्यकों, तो यहां हम देखते हैं कि शुन्यकों का योग minus minus 3 बटा 1 होगा, यहां इस पश्ट है कि बहुपद x3 minus 3x2 plus x plus 1 में, a का मान 1 है, a का मान 1 है, b का मान minus 3 है, c का मान 1 है, और d का मान 1 है, तो हम क्या देखते हैं, alpha plus beta plus gamma बराबर minus b upon a होता है, तो यहां मान minus minus 3 बटा a अर्थात 1 के बराबर होगा, अर्थात यहां मान 3 के बराबर होगा, तो समीकरन को हल करके, हम देखते हैं कि 3a बराबर 3 अर्थात a बराबर 1 होगा, अब हम देखते हैं कि 2 शुन्यकों को एक साथ लेके, उनके गुणन फलों का योग c upon a होता है, c का मान इस पश्ट है कि 1 है, c का मान 1 है, और a का मान हम देखते हैं, 1 के बराबर है, अतहें 2 शुन्यकों को एक साथ लेकर उनके गुणन फलों का योग 1 बटा 1, अर्थात 1 के बराबर होगा, हमें alpha, beta और gamma, alpha हम a-b ले ले लेते हैं, beta a और gamma a plus b, तो 2 शुन्यकों को एक साथ लेकर उनके गुणन फलों कैसे लेंगे, a-b गुणा a, यह तो हमारा alpha बीटा हो गया, फिर beta गामा, अर्थात a, गुणा a plus b, और फिर gamma alpha अर्थात a plus b, गुणा a-b, और यह मान किस के बराबर होगा, यह मान c upon a के बराबर, अर्थात 1 के बराबर होगा, हम समी करनों को सरल करते हैं, तो हम प्राप्ट करेंगे, a square minus a b, plus a square plus a b, plus a square minus b square बराबर 1, a b से a b cancel होगया, तो हम प्राप्ट करेंगे, 3 a square minus b square बराबर 1, a हम 1 प्राप्ट कर चुके हैं, तो a का मान हमने 1 प्रतिस्था पित करना चाहिए, a बराबर 1 रखने से, हमने प्राप्ट किया, 3 a square minus b square बराबर 1, अर्थाद b square बराबर 3 minus 1 बराबर 2, और इसलिए b बराबर होगा, plus minus under root 2, तो हमने a और b के मान प्राप्ट कर लिये, a बराबर 1 प्राप्ट कर लिया, और b बराबर हमने plus minus under root 2 प्राप्ट कर लिया, तो यहां हम इस प्रशन में देखते हैं, हमने देखा कि हमें बहुपद जो की 3 घातिये बहुपद है, x cube minus 3x square plus x plus 1, इसके शुन्यक हमें a minus b, a और a plus b मिले हैं, हम इनको alpha, beta और gamma मान लेते हैं, हमारे दिये गए बहुपद की तुल्न, ax cube plus bx square plus cx plus d से करते हैं, तो हम देखते हैं कि alpha plus beta plus gamma का मान, minus b upon a होता है, तो शुन्यकों का योग इस इस्तिती में minus minus 3 बटा एक के बराबर होगा, जिससे हमने a बराबर एक प्राप्ट किया, यहां हमने a बराबर एक प्राप्ट किया, अब हम देखते हैं कि दो शुन्यकों को एक साथ लेकर, उनके गुणन फलों का योग अर्थात alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha का मान, c upon a के बराबर होता है, इस इस्थिती में यहां यह मान एक बटा एक के बराबर होगा, जिससे हमने एक समीकरण प्राप्ट किया, जो समीकरण है 3a square minus b square बराबर एक, जहां हमने a बराबर एक रखके b का मान प्राप्ट किया, कि b का मान plus minus under root 2 है, अर्थात हमने a बराबर एक और b बराबर plus minus under root 2 प्राप्ट किया,